बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारे पास ECM है ये 17C61, 17C61। इस ECM का यूज़ स्पेशली महिंद्रा की गाड़ियों में किया गया है। इसमें दरअसल कुछ स्टूडेंट को ये परेशानी आ रही है कि वो किसी गाड़ी के अंदर देखते हैं तो आईसी लगी मिलती है 40048, ठीक है जी, और किसी दूसरी गाड़ी में देखते हैं तो उसमें आईसी लगी मिलती है 40049, और किसी और बोर्ड में देखते हैं तो आईसी लगी मिलती है 48015, और किसी किसी बोर्ड में देखने को मिलती है 48013। तो क्या ये आईसी एक दूसरे की जगह पर इस्तेमाल की जा सकती हैं? तो जवाब है कि इनको इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। जो आईसी लगी होगी वही आईसी आप लगाएंगे, सेम नंबर की आईसी लगाएंगे। 40048 की जगह पर आप 48015 आईसी को नहीं लगा सकते। अच्छा, इन आईसी की जो डिटेल है, इन आईसी की डिटेल है जैसे 40049 है, तो इनकी डिटेल्स 90% सेम है, 90% सेम है। अगर एक आईसी की डिटेल आपको मालूम है, इस आईसी के काम करने का तरीका आपको पता है, तो उसकी हेल्प से आप इस तरह की किसी बोर्ड में भी आईसी लगी होगी तो आप फॉल्ट को कर सकते हैं। लेकिन इसकी जानकारी बहुत अच्छी होना चाहिए, इस तरह की आईसीयों की जानकारी बहुत अच्छी होना चाहिए, क्योंकि ये आईसी स्विफ्ट में ले लो और ऐसे बहुत ढेर सारे मॉडल्स हैं, रिट्स में है, क्विड में है, टाटा में है, और आपका जीतो वगैरह महिंद्रा के 17C61 में है। तो इस तरह की अच्छी जानकारी इनकी होनी चाहिए कि किस तरह से इनसे सप्लाइयाँ 5 वोल्ट वगैरह 1.5, 3.3 वोल्ट किस तरह से बनते हैं। तो जवाब यह है कि इसकी जगह पर जो आईसी होगी 40049 है तो 40049 ही लगाएंगे। ऐसा नहीं है कि 4009 के स्थान पर आप 48015 आईसी को इस्तेमाल कर लें, ऐसा पॉसिबल नहीं है।
क्योंकि कुछ पॉइंट्स हैं ऐसे, कुछ अलहदा हैं, तो वो सेम आईसी ही लगेगी। अच्छा, इनका जो CPU है वो सबका सेम है, सबका इसमें जो CPU लगता है वन सेवन टू फोर सत्रह चौबीस लगता है और एट्टी एच आर का होता है, ये ध्यान रहे। अगर किसी बोर्ड के अंदर सिक्सटी सिक्स एच आर है, बोर्ड के अंदर एट्टी एच आर लिखा है सामने दिख रहा है, और किसी के अंदर सिक्सटी सिक्स एच आर है, तो ये CPU एक दूसरे की जगह पर सपोर्ट नहीं करेंगे, भले ही उनका नंबर दोनों का ऐसे के T C one seven two four हो, लेकिन उनका एट्टी और सिक्सटी सिक्स एच आर में अगर फ़र्क हुआ तब भी एक दूसरी जगह काम नहीं करेंगे, और अगर आप फाइल डालेंगे तो बीच में एरर आ जाएगी। तो इन बातों का ध्यान रखें आप। इस आईसी की अच्छी जानकारी आपको होना चाहिए, क्योंकि इस आईसी की जानकारी के बगैर ECM का काम पॉसिबल है नहीं। बहुत ढेर सारे ECM आज की तारीख़ में जो रिपेयरिंग को आ रहे हैं, तो उन सब में इसी तरह का कॉन्सेप्ट है। ठीक है, जो भाई चाहते हैं कि इस तरह की बहुत डीपली जानकारी लेना, ECM EXPERT इंस्टीट्यूट को ऑनलाइन क्लास ज्वाइन कर सकते हैं और बहुत ही रीज़नेबल फ़ीस पर है। और नेक्स्ट बैच इसी दस फरवरी को यानी कि टेन फरवरी को स्टार्ट हो रहा है, और जो टाइम रहता है रात को नौ से ग्यारह लाइव क्लासेस रहती हैं, और बहुत ढेर सारी आईसीयू की डिटेल्स आपको, उसकी पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड कराई जाएंगी, वो डिटेल जो इंटरनेट पर मौजूद नहीं है, जो हमारी टीम ने बहुत कोशिशों के साथ बनाई है। तो जो हमारे स्टूडेंट होते हैं हम उनके साथ में इस तरह की डिटेल्स को शेयर करते हैं। CPU का क्या कॉन्सेप्ट रहता है, कौन से सिग्नल्स आउट होते हैं CPU से, जो आउट होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, और उनको सीआरओ पे किस तरह से चेक किया जाता है, ये सारा कॉन्सेप्ट हम अपने इंस्टीट्यूट में ऑनलाइन क्लास में क्लियर करा देते हैं। और ढेर सारे पिनआउट्स वगैरह भी देते हैं ताकि स्टूडेंट जब अपना काम करें तो उनको इस्तेमाल कर लें। और फाइलें भी दी जाती हैं, अगर कोई ECM है, जैसे मान लीजिए तिरासी पचपन का ECM है, ये एफ एट्टी एच एल है, तो इस सतासी पचपन ECM को किसी दूसरी गाड़ी में लगाना है, मतलब किसी से निकाला किसी और उसमें लगाना है, तब आपको इसमें फ़ाइल चेंज करनी होगी। ठीक है, तो फ़ाइल चेंज करते वक्त किन बातों का ध्यान रखा जाता है और ये सारी बातें हमारे यहाँ बिल्कुल बहुत अच्छे तरीके से सारा कॉन्सेप्ट क्लियर कराया जाता है। और जो सबसे बेहतरीन बात ये है कि हम बहुत बहुत रीज़नेबल फ़ीस पर अपने स्टूडेंट को क्लास प्रोवाइड कराते हैं। Four digit, only four digit हमारे यहाँ फ़ीस रहती है फोर डिजिट के अंदर। तो जो स्टूडेंट ज्वाइन करना चाहते हैं तो इसी टेन टेन फरवरी से क्लास न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है। अच्छा, अक्सर ये कुछ भाई पूछते हैं कि ये क्यों लगाया गया है, इसे हम इंडक्टर बोलते हैं, इंडक्टर, ठीक है, इसे इंडक्टर बोलते हैं और रिएक्टर भी कह सकते हैं इसको। और एक्चुअली क्या है कि आ, इस ECM के अंदर फोर्टी एट वोल्ट जनरेट कराए जाते हैं। तो फोर्टी एट वोल्ट तब तक नहीं बनेंगे जब तक इस रिएक्टर के अंदर आप एक मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट ना कर दें। इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड बनाया जाता है, इसमें मॉसफेट की हेल्प से, और जब मैग्नेटिक फील्ड बन जाता है तब ये 12 वोल्ट को 48 वोल्ट में बूस्ट कर देता है। ठीक है, अब मैग्नेटिक फील्ड किस तरह से बनता है, इसके लिए इस सेक्शन का इस्तेमाल में लाया जाता है। ठीक है, यहाँ से स्विचिंग कराई जाती है और स्विचिंग होकर आ, एक तरह से नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों की मिलाकर स्विचिंग कराई जाती है। और जब वो स्विचिंग होती है स्टार्ट, तो यहाँ पर एक मैग्नेटिक फील्ड बन जाता है रिएक्टर के अंदर। और जैसे ही बनेगा तो वो जो वोल्ट हैं ट्वेल्व वोल्ट, वो बूस्ट हो जाएंगे फोर्टी एट वोल्ट में। और फिर उस फोर्टी एट वोल्ट आपके यहाँ पर एक लगा है ये 620 टीजी, इससे ये ट्वेल्व वोल्ट आउट होते हैं। और ये बड़ा सा कैपेसिटर लगा हुआ होता है यहाँ पर एक, लगभग ये सिक्सटी फाइव सिक्सटी थ्री, ये लगभग सिक्सटी थ्री वोल्ट का होता है। और तो ये उस फोर्टी एट वोल्ट को फ़िल्टर करता है। तो इन सब की बहुत डीपली जानकारी है किस तरह से फोर्टी एट वोल्ट बनते हैं, क्या परेशानियाँ आती हैं, किस तरह से स्विचिंग होती है, तो ये सारी बातें हम अपने क्लास में बहुत डिटेल के साथ में इसे एक्सप्लेन करते हैं और उसकी वीडियोस भी दिखाते हैं और लाइव क्लास रहती है। आपके जो बात समझ में नहीं आ रही है तो आप फ़ौरन क्लास के अंदर मालूम कर सकते हैं कि सर इस बात को प्लीज़ दोबारा बता दीजिए, ये बात समझ नहीं सके। और इसके साथ साथ हम उससे रिलेटेड पीडीएफ भी प्रोवाइड कराते हैं ताकि आप घर पर उसकी स्टडी कर रहे हैं। ठीक है, तो ये रहा हमारा थोड़ा सा डिटेल और उम्मीद करते हैं आपको ज़रूर पसंद आई होंगी कुछ बातें। Thank you so much.